दोस्तों रिसेंटली Argent Wallet ने कंफर्म किया है कि Starknet का STARK Token आना यहाँ पर कंफर्म है। और जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हो क्या यहाँ पर लिखा है, everyone knows Stark token is coming and the best chance to get on the action to interact with dApp early. तो दोस्तों ये बोल रहे हैं कि ज़्यादा चांसेस हैं टोकन्स को ग्रैब करने के या एयर ड्रॉप ग्रैब करने के कि आप अर्ली स्टेज के अंदर अर्ली यूज़र बन जाओ एंड डैप्स के साथ इंटरेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा करो मेन नेट पर। क्योंकि करंटली दोस्तों अभी मेन नेट चल रहा है Starknet का, हम लोग मेन नेट पर ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, तो मेन नेट पर ही ऑफकोर्स हम लोग को ट्रांजेक्शन करनी है। टेस्ट नेट की करंटली वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम यहाँ पर लग रही है, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते हुए अर्जेंट वालों ने यहाँ पर एक कैंपेन अपना स्टार्ट किया है जिसमें आठ हफ्ते तक ये कैंपेन चलेगा एंड ईच वीक ये लोग एक यूनिक एनएफटी यहाँ पर देंगे यूज़र को क्लेम करने के लिए। वो एनएफटी कितनी यूनिक होगी दोस्तों वो तो बाद में ही पता चलेगा, लेकिन हर एक हफ्ते में हम लोग यहाँ पर एक एनएफटी क्लेम कर सकते हैं और हर हफ्ते हमें यहाँ पर कुछ ना कुछ ट्रांजेक्शन कंप्लीट करनी है। तीन चार पाँच छः ट्रांजेक्शन आप यहाँ पर कर सकते हैं मेन नेट के ऊपर। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, अगर अर्जेंट की आप पेज पर आते हैं तो यहाँ पर उन्होंने बोला है on the ninth May at ninth May वाले दिन यहाँ पर ये यूटीसी टाइम के हिसाब से स्नैपशॉट ले लेंगे। फर्स्ट वीक यहाँ पर हो जाएगा। आज दोस्तों यहाँ पर uh, जब ये अनाउंस किया है तो यहाँ पर सेकंड में है, नाइन्थ मई तक यहाँ पर वन वीक हो जाएगा एंड उसके बाद सेकंड वीक स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे करके यहाँ पर पूरे आठ हफ्ते तक यहाँ पर uh, ये सीन चलेगा एनएफटी का और हमें ईच वीक यहाँ पर कुछ ना कुछ ट्रांजेक्शन करनी है, ठीक है। एंड यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि चार पांच ट्रांजेक्शन करनी है, एक ट्रांजेक्शन या दो ट्रांजेक्शन भी करेंगे तो भी यहाँ पर काम हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर रीड करेंगे, थोड़ा सा इसको हम जूम करें तो पता चलेगा, you need to have perform a transaction on Starknet mainnet between first April and ninth May two thousand twenty three using the Argent wallet, ठीक है। Argent Wallet का यूज़ करते हुए हमें यहाँ पर एक अप्रैल से लेकर नौ अप्रैल के बीच में, सॉरी एक अप्रैल से लेकर के नाइन्थ मई के बीच में हम लोग यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो, जो लोग जिन लोगों ने कंप्लीट की होगी उन लोगों को यहाँ पर फर्स्ट वीक के स्नैपशॉट मिल जाएगा। एंड हम, हम Starknet के किसी भी डैप के ऊपर, Starknet के इकोसिस्टम के अंदर काफ़ी सारे डैप्स अवेलेबल हैं, किसी के ऊपर भी हम लोग ट्रांजेक्शन कंप्लीट कर सकते हैं और एक ट्रांजेक्शन करने से यहाँ पर काम हो जाएगा। तो हो सकता है एक अप्रैल के बाद आपने काफ़ी सारी ट्रांजेक्शन कर ली हो, I know आप में से काफ़ी सारे दोस्तों ने शायद कर ली होंगी, और आपको लगता है कि आपको एक बार और करनी चाहिए तो एक बार और कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, जैसे कि इस पोस्ट के अंदर मैंने मेंशन किया हुआ है, you can follow our previous thread to make some transaction on main net. तो हम लोगों ने एक थ्रेड आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं Starknet को लेकर के, जिसमें test net and main net के बारे में, ओवरऑल ओवरव्यू के बारे में, स्टार्कवेयर Starknet के बारे में सब कुछ शेयर किया था दोस्तों इस थ्रेड के अंदर। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसको देख सकते हैं, ठीक है, इसको रीड कर लेना। हम मेन मुद्दे पर यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों कि मेन नेट पर ट्रांजेक्शन कैसे करनी है। सबसे पहले चीज़ दोस्तों, सबसे पहली चीज़ क्या है कि आपके पास Argent Wallet होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर हमें Argent Wallet के थ्रू ही करनी है और यहाँ पर सबसे पहला स्टेप क्या लिखा है, deposit some Ethereum from Ethereum main net to Starknet, यानी कि आपको थोड़ा सा यहाँ पर ब्रिज कर लो मेन नेट से Starknet पर। एंड यहाँ पर Argent Wallet या फिर ब्रावोस वॉलेट आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमें Argent Wallet यहाँ पर एनएफटी दे रहा है तो Argent Wallet के थ्रू ही यहाँ पर ट्रांजेक्शन्स को अंजाम देना है, ठीक है। तो यहाँ पर Starknet का मेन नेट वाला ये जो ब्रिज है, या तो आप ये यूज़ कर सकते हैं या फिर हम थर्ड पार्टी ब्रिज जैसे कि ऑर्बिटर फाइनेंस या फिर लेयर, लेयर स्वैप यहाँ पर हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो अभी ऑर्बिटर फाइनेंस हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, ऑर्बिटर फाइनेंस में कुछ ना कुछ इशू चल रहा है। दोस्तों ऑफिशियल ब्रिज के अंदर बस एक ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि यहाँ पर फीस बहुत ज़्यादा लगेगी। जैसे कि मान लीजिए आप इथेरियम कुछ स्टार्क नेट पर ब्रिज करना चाहते हो, ठीक है, तो जैसे मैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव करना चाहता हूँ और ट्रांसफ़र के बटन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमें काफ़ी ज़्यादा फीस का सामना करना पड़ेगा। तो उसका सोल्यूशन क्या है दोस्तों, वो सोल्यूशन हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। पचास डॉलर की अभी फ़ीस बता रहे हैं इथेरियम की, जो कि बहुत ज़्यादा है। और अगर हम इसको देखते हैं थोड़ा सा आ, मतलब मार्केट प्राइस पर देखें तो चौंतीस डॉलर पैंतीस डॉलर करीब यहाँ पर फ़ीस बताई जा रही है, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो इतनी ज़्यादा फ़ीस देने का तो कोई मतलब बनता ही नहीं है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि स्टार्क नेट के इकोसिस्टम के अंदर काफ़ी सारे ब्रिज वाले प्रोटोकॉल हैं, जैसे कि ऑर्बिटर फाइनेंस। अगर इथेरियम की गैस फीस करंटली ज़्यादा है दोस्तों तो ऑफकोर्स ऑर्बिटर फाइनेंस से भी अगर आप स्वैप करोगे तो वहाँ पर भी फीस इस समय करीब पंद्रह बीस डॉलर की लग जाएगी। लेकिन हम लोग ऑर्बिटर फाइनेंस यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम चलती रहती हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम इसमें होती रहती है, तो अभी हम इसको यूज़ नहीं करेंगे, कोई फ़ायदा नहीं है, हो सकता है आपका फंड यहाँ पर स्टक हो जाए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग यहाँ पर सबसे बेस्ट जो मुझे लगा दोस्तों वो है layer swap DEX. Layer swap के अंदर दोस्तों एक खास बात है, ये ऑन रैंप भी काम करता है, on ramp, off ramp and cross chain भी ये काम करता है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। ऑन रैम्प का मतलब है आप किसी सेंट्रलाइज एक्सचेंज से डायरेक्ट अपने वॉलेट के अंदर, स्टार्कनेट वॉलेट के अंदर इथेरियम ले सकते हो। एंड जितनी फ़ीस ऑन चेन लग रही है दोस्तों, जैसे मान लीजिए पच्चीस तीस डॉलर या चालीस डॉलर फीस लग रही है, तो यहाँ पर सात छः सात डॉलर फीस के अंदर काम हो जाएगा। तो बेस्ट ऑप्शन दोस्तों क्या है, या तो आप ऑन रैम्प का यूज़ करें या फिर आप क्रॉस चेन का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ऑन रैम्प से मतलब है जो मैंने आपको बता दिया कि आप एक्सचेंज से, जैसे कि मुझे बाइनेंस एक्सचेंज से विड्रॉ करना है, तो बाइनेंस एक्सचेंज से मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया, मुझे कहाँ विड्रॉ करना है, मुझे स्टार्क नेट पर विड्रॉ करना है। तो यहाँ पर जैसे ही मुझे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव इथेरियम चाहिए, ठीक है, तो मुझे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव इथेरियम जब मैं बाइनेंस एक्सचेंज से सेंड करूँगा तो मेरे को यहाँ पर स्टार्क नेट पर zero point zero four eight four seven two Ethereum मिल जाएंगे, यानी कि ऑलमोस्ट तीन डॉलर यहाँ पर घट के मिलेंगे, जो कि लेयर स्वैप अपनी फ़ीस यहाँ पर काट रहा है एक तरीके से, ठीक है। और बाइनेंस से भी जब आप विड्रॉ करोगे तो बाइनेंस की विड्रॉल फीस भी करीब तीन डॉलर की है ई आर सी ट्वेंटी पर इथेरियम की, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्टार्क नेट का अपना एड्रेस दे सकते हैं Argent Wallet का, एंड उसके बाद एंटर Starknet वॉलेट देने के बाद मतलब यहाँ पर स्वैप पर आपने जस्ट क्लिक करना है सिंपली, ठीक है। तो मैं जस्ट आपको स्वैप करके दिखाता हूँ। अब मतलब स्वैप यहाँ पर आपको क्या ऑप्शन आएगा वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर फीस कितनी लग रही है वो बता दी गया है, एंड यहाँ पर कन्फर्म पर मैं क्लिक करूँगा तो शायद यहाँ पर एक एड्रेस दे दिया जाएगा। हाँ, तो इस एड्रेस पर मुझे अपने बाइनेंस से यहाँ पर इथेरियम को विड्रॉ करना है, और इथेरियम आप कौन से नेटवर्क पर विड्रॉ करना चाहते हैं ये भी यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बी एन बी चेन पर मुझे इथेरियम विड्रॉ करना है, तो बी एन बी चेन पर आप इथेरियम विड्रॉ कर सकते हैं इस एड्रेस पर, एंड आपको स्टार्क नेट पर इथेरियम मिल जाएगा। जैसे ही आप बाइनेंस से इस एड्रेस पर बी एन बी चेन पर इथेरियम को विड्रॉ कर देते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर I did पर क्लिक कर देना एंड ये ऑटोमेटिकली आपकी ट्रांजेक्शन वेरीफाई करेगा एंड आपको स्टार्क नेट में आपके Argent Wallet के अंदर इथेरियम को दे देगा। तो देखा जाए ओवरऑल मिलाकर के तीन डॉलर की बस आपकी फ़ीस लगी दोस्तों यहाँ पर। अगर आप बी एन बी चेन के थ्रू करते हैं, आर्बिट्रम के थ्रू भी करते हैं तो यहाँ पर वो उसमें भी फ़ीस कम है, लेकिन आर्बिट्रम अभी बाइनेंस पर सपोर्ट नहीं करता, ऑप्टिमिज्म पर आप देख सकते हैं। पर मैं बी एन बी चेन यहाँ पर रिकमेंड करूँगा, आप बी एन बी चेन से इथेरियम को विड्रॉ करें एंड यहाँ पर आपको इथेरियम Argent Wallet के अंदर मिल जाएंगे। और अगर आप किसी एक्सचेंज से नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों आप क्रॉस चेन का यूज़ कर सकते हैं। आप किसी दूसरी लेयर टू या लेयर वन चेन से यहाँ पर जो भी सपोर्टेड हैं वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करना एंड आपको कौन सी चेन पर स्टार्क नेट पर करना है तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो होपफुली आपको लेयर स्वैप का समझ में आ चुका है। एंड जब एक बार दोस्तों आपके Argent Wallet के अंदर कुछ इथेरियम आ जाए मेन नेट के ऊपर, तब आपको यहाँ पर जो भी इनके डेप्स हैं जो मेन नेट पर काम कर रहे हैं उनको यूज़ करना है। कौन कौन से डेप आप यूज़ कर सकते हैं? ऑर्बिटर अब अभी हमें यूज़ नहीं करना दोस्तों, क्योंकि ऑर्बिटर में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप माई स्वैप डेप का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो कि मेन नेट पर अवेलेबल है। एंड यहाँ पर इनके इकोसिस्टम वाले पेज पर आगे भी देख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से प्रोजेक्ट यहाँ पर अवेलेबल है। और जैसे कि मैं ऑल पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी सारे डेप आ जाएंगे जिन पर दोस्तों यहाँ पर लाइव लिख रहा है, इसका मतलब ये लाइव हो चुके हैं मेन नेट के ऊपर, तो आप इनको चेक कर लेना। लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी रिकमेंड किया हुआ है दोस्तों इस पोस्ट के अंदर, जैसे कि माई स्वैप है, ये मेन नेट पर है, mint square N F T market place है, ये मेन मेन नेट पर लाइव हो चुका है, ठीक है। एंड अगर आप लेयर स्वैप पे भी एक क्रॉस चेन स्वैप कर लेंगे, जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पर क्रॉस चेन में I guess यहाँ पर वो नहीं है, स्टार्क नेट नहीं है, स्टार्क नेट टू दूसरी चेन अगर यहाँ पर ऑप्शन होता, स्टार्क नेट का नहीं है, Starknet to another chain पर करते तो वो भी काउंट यहाँ पर हो जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, हम यहाँ पर माई स्वैप का यूज़ करेंगे, हम यहाँ पर mint square N F T market place का यूज़ करेंगे, हम यहाँ पर जे डी स्वैप का यूज़ कर सकते हैं जो कि मेन नेट पर है। तो जैसे कि यहाँ पर मैं जे डी स्वैप का यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं जे डी स्वैप पर चला जाता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर मेन नेट पर कोई एक मैं ट्रांजेक्शन कंप्लीट कर लेता हूँ, तो मेरा ऑलरेडी यहाँ पर Argent Wallet से कनेक्टेड यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। स्टार्क नेट मेन नेट मेरा सिलेक्टेड है, मेरे पास कुछ इथेरियम है एंड मुझे ये इथेरियम यू एस डी सी में स्वैप करना है, ठीक है। तो मैं zero point double zero five Ethereum या फिर ट्रिपल जीरो फाइव इथेरियम यहाँ पर ले सकता हूँ। दस डॉलर के चलो यहाँ पर हम स्वैप कर लेते हैं, ठीक है। एक स्वैप यहाँ पर हम कर लेते हैं, कंफर्म पर क्लिक करते हैं एंड let's see यहाँ पर कितनी फ़ीस लग रही है वो पता चल जाएगा। तो हमारी इस लेयर टू चेन पर two point two five dollar की फ़ीस लग रही है, जो कि थोड़ी सी मतलब जी के सिंह को देखा जाए तो जी के सिंह की भी ऐसी लगती है ढाई तीन डॉलर की फ़ीस, एक डॉलर की फ़ीस, ये भी ज़्यादा लग रही है। कोई बात नहीं, करना तो पड़ेगा, जस्ट एक बार कर लेते हैं। हफ्ते में एक ट्रांजेक्शन करनी है, ठीक है, दो तीन ट्रांजेक्शन मत करना, ईच वीक वन ट्रांजेक्शन करना, ओके। एंड दोस्तों हमारी जो ट्रांजेक्शन है वो लग चुकी है और स्टार्क नेट पर जो फीस यहाँ पर लगी दोस्तों सीरियसली सिक्स डॉलर की फ़ीस यहाँ पर लगी है, point double zero three six Ethereum जो कि होते हैं दोस्तों यहाँ पर सिक्स पॉइंट सेवन डॉलर, इतनी ज़्यादा यहाँ पर फीस लगी है स्टार्कनेट पर। I don't know दोस्तों ये किस तरीके का लेयर टू है, लेकिन हम लोगों को तो एयर ड्रॉप से मतलब है, तो इसलिए थोड़े बहुत हम लोग एफर्ट्स दे रहे हैं। आप तो आप लोग यहाँ पर उसी को सोचते हुए यहाँ पर थोड़े बहुत एफर्ट दे सकते हैं और एक हफ्ते में एक ही ट्रांजेक्शन करना, उससे ज़्यादा मत करना। बाकी अगर आप लोगों को वॉल्यूम बनाने का आपका मोटिव है, ज़्यादा वॉल्यूम बनाना है, ये सब चीज़ें करनी है, तो वो आप लोग ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि इस थ्रेड के अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी थी। सो गाइस, जैसे ही Argent Wallet अनाउंस करता है कि NFT क्लेम करना है, मैं आपके साथ टेलीग्राम पर, ट्विटर पर शेयर कर दूंगा। सो फिलहाल दोस्तों अभी इस वीडियो में इतना ही है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ चुका है। जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए एयर ड्रॉप के साथ, नए प्रोजेक्ट के साथ। सब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.